हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope आप लोग अपने घरों पे सेफ होंगे। आज हम जो टॉपिक करने जा रहे हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आज हम करेंगे ओवरऑल, अगर इस चैप्टर के बारे में बात की जाए तो इस चैप्टर को मेंसुरेशन के नाम से जाना जाता है, लेकिन हमारे Syllabus में अलग अलग टॉपिक मेंशन है तो हम लोग उसको उसी तरीके से करेंगे। आज हम डिस्कस करेंगे cylinder के बारे में, Cone के बारे में, स्फीयर के बारे में, हेमिस्फीयर क्या होता है। इसी के साथ साथ हम लोग थोड़ी और चीज़ों को डिस्कस करेंगे। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जो लोग इस चैनल पे पहली बार हैं, आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आप लोगों को हर एक अपडेट मिलता रहे। और वीडियो शुरू करने से पहले, लेक्चर पे आने से पहले एक बार ज़रूरी हम Syllabus पे नज़र डालेंगे। हम लोगों ने देखा था आपके यहाँ पे कहा गया है कि अब कॉमन ग्रेजुएट लेवल टेस्ट होगा तो उसका क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड भी इसी की तरह होगा, तो ये आप लोग मान के चलिए। तो जो लोग बच्चे VLW या पंचायत सेक्रेटरी या फिर हमारे साथ Ssc की तैयारी कर रहे हैं, आप लोगों के लिए लेक्चर बहुत इंपॉर्टेंट होगा। अभी तक हम लोगों ने क्या क्या चीज़ें करनी है एक बार हम उस पर नज़र डालते हैं। हम लोगों ने ट्राइंगल और उसके वेरियस काइंड्स ऑफ सेंटर को डिस्कस किया है, कॉन्ग्रुएंस और सिमिलरिटी ऑफ ट्राइंगल को करा था, circle and its chord, tangent, angle subtended by circle, इसके बाद कॉमन टेंजेंट को हम लोगों ने पढ़ा था, दो ट्राइंगल से ज़्यादा पे कैसे बनता है, ट्राइंगल्स को हम लोग पढ़ चुके हैं, रेगुलर पॉलीगन को हम लोग कर चुके हैं, सर्कल हम लोग कर चुके हैं। आज जो हम चीज़ करेंगे वो करेंगे सर्कुलर Cone, cylinder, स्फीयर के बारे में हम लोग डिस्कस, साथ ही साथ हम लोग यहाँ पे आज पढ़ेंगे हेमिस्फीयर के बारे में। अब आप लोग सोच रहे हैं कि यहाँ पे हम लोगों ने ये टॉपिक स्किप क्यों कर दिए, राइट प्रिज्म हम लोगों ने स्किप क्यों किया। देखो राइट प्रिज्म मैं आपको करवाऊंगा, मैं आपको पिरामिड भी करवाऊंगा, लेकिन उससे पहले आप लोगों को ये चैप्टर्स का पढ़ समझना जरूरी होगा और इसी चैप्टर के बीच में हम लोग क्वाड्रिलेटरल्स को भी डिस्कस करेंगे। तो आपका मेजॉरिटी जो सेकंड पार्ट है इस Syllabus का वो हमारा ऑलमोस्ट आप देख सकते हैं काफ़ी हद तक यहाँ पे जो है कवर होने लगा है। दो प्रैक्टिस सेट भी हम लोग कर चुके हैं, बाकी प्रैक्टिस सेट हमारी ऐप पे होंगे जिसमें आप लोग अगर चाहते हैं करना तो आप लोग कर सकते हैं। आपको हमारी TRIPLE S ऐप पे Complete Course मिल जाएगा VLW panchayat सेक्रेटरी का, और जल्दी ही हम लोग कॉमन ग्रेजुएट लेवल जब जिस दिन ऑफिशियल आएगा उस दिन इसका भी एक कोर्स यहाँ पे लेंगे जिसमें आपको Video Lectures, Mock Test, notes, MCQ Series और यानी कि पीडीएफ हर कुछ चीज़ यहीं पे प्रोवाइड हो जाएगी। और उस पूरे कोर्स की कोर्स की फीस है पाँच सौ रुपये, जो भी फिफ्टी परसेंट डिस्काउंट पे आप लोगों को प्रोवाइड हो जाएगा। जल्दी ही आप लोगों को मैं बता दूं ये ऑफर खत्म होने वाला है। अगर आप लोग चाहते हैं आप इसमें Enroll कर सकते हैं। आपको बेस्ट कंटेंट पूरे जे एंड के में यहाँ पे एक ही जगह पे सारा का सारा मिल जाएगा हर एक सेक्शन का। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास को बिना ज्यादा टाइम वेस्ट किए। सबसे पहली चीज मैं आपको बता दूं, देखो बचपन से लेके अभी तक हम लोगों ने पढ़ा हुआ होगा cylinder क्या होता है। हम लोगों ने इस तरीके से बचपन से लेके बहुत बार इस तरीके की फिगर बनाई है। इसके अलावा अगर बात करें आपको पूछा ही जाएगा Cone क्या होता है। बहुत सारे लोगों को पता है इस तरीके की फिगर को Cone कहते हैं। बॉल शेप फिगर को हम लोग क्या कह देते हैं, बॉल शेप फिगर को हम लोग स्फेयर कह देते हैं। ये हम लोगों ने बचपन से पढ़ा है, लेकिन बचपन से हम लोगों ने एक चीज़ जो है वो गलत पढ़ी है, वो क्या है मैं आपको बताऊंगा। हम लोग बचपन से फॉर्मूलाज को हमेशा रट्टा मारते हैं, हमेशा कोशिश करते हैं याद रखने की। Cylinder का क्या हो गया, अच्छा पाई आर स्क्वायर एच।
लेकिन कभी किसी ने सोचा कि ये पाई आर स्क्वायर एच आया कहाँ से? कभी किसी ने सोचा कि one by three pi r square h आया कहाँ से? कभी किसी ने सोचा कि four by three pi r cube इसका वॉल्यूम आया कहाँ से? और इसके अलावा हम लोगों ने बहुत बार पढ़ा है, हाँ, कर्व सरफेस एरिया क्या होता है। क्या हम लोगों ने कभी सोचा कि कर्व सरफेस एरिया वाकई में क्या होता है? फॉर्मूला बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जो वीडियो देख रहे हैं जिनको याद होगा। आज मैं आपको बताऊंगा कि हम लोग जो इस लेक्चर के बाद करेंगे, आप में से किसी को भी रट्टा मारने की जरूरत नहीं पड़ेगी। पेपर में कई बार मैंने देखा है, इनफैक्ट हमारे साथ भी होता था, हम फॉर्मूला भूल जाते थे। अब आप लोग फॉर्मूला भूलोगे नहीं। इस लेक्चर में ही मैं आपको समझाऊंगा, हर एक चीज को बिल्कुल बेसिक से करवाऊंगा। आज क्वेश्चंस की प्रैक्टिस नहीं करेंगे, आज हम लोग सिर्फ चीजों को समझेंगे, क्वेश्चन की प्रैक्टिस पे हम लोग अलग से जाएंगे। तो चलिए पहले हम बात करते हैं यहाँ पे कि ये सर्कल के साथ cylinder मैंने यहाँ पे लिखा। अब ये चीजें होती क्या है, देखो मैंने आपको सर्कल पढ़ाया, सर्कल हम लोगों ने यहाँ पे पढ़ा था। अब देखो सर्कल क्या होती है, ये एक टू डी फिगर है। टू डी फिगर क्या होती है, सिंपल लैंग्वेज में बोलूँ, जिसको हम लोग पेपर पे ड्रॉ कर सकते हैं। जैसे मैंने सर्कल ड्रॉ कर दिया यहाँ पे। अब मान लीजिए आपके पास एक कॉइन है, या फिर अब मान लीजिए आप लोगों ने एक सर्कल को काटा है, आप दस सर्कल एक के ऊपर एक के ऊपर एक रख लो, ठीक है, ये क्या बनेगा, ये क्या बनेगी, ये जो फिगर होती है हमारी, जो ये बनी है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, इसमें हम लोग कहते हैं cylinder. जब ये थ्री डी ये फिगर आएगी, इसको हम लोग कहते हैं cylinder. अब यहाँ पे हम बात करेंगे कि ये क्या किस तरीके से हुआ। देखो जब हम लोगों ने, अब मान लीजिए आपके पास कोई कॉइन है, वैसे तो हाइट अगर हम बात करें वो तो कॉइन की भी होगी, लेकिन आप लोग दस कॉइन्स को एक साथ एक के ऊपर एक के ऊपर एक रख के देख लो, जो ये पार्ट एक ऐड होता है इसको हम लोग हाइट से डिनोट करते हैं, और जो ये पूरी एक हमारे पास फिगर बनती है इसको हम लोग एक सिलेंड्रिकल शेप कहते हैं। Cylinder आप लोगों ने देखा होगा, बहुत सारी एग्जाम्पल cylinder की आपके घर पे भी होंगी, गैस का cylinder भी आप लोग देख सकते हैं। ये आप लोगों को बता रहा हूँ सिर्फ कि ये फिगर्स आई कहाँ से। सर्कल जो हम पढ़ते हैं वो क्या है, सर्कल हमारी टू डायमेंशन फिगर है, जैसे कि हम लोग रेक्टेंगल और स्क्वायर भी पढ़ते हैं। इनको थ्री डी में किस तरीके से लेके आते हैं, इस केस में ये क्या बन जाता है हमारा, ये बन जाता है क्यूब, और ये हमारा बन जाता है क्यूबॉइड। ये तो हम लोगों ने पढ़ा ही हुआ है। वैसे ही सेम केस यहाँ पे मैंने आपको बताया। अब थोड़ा सा और डिटेल में बात करते हैं, अब थोड़ा सा और डिटेल में हम चलते हैं, ये चीजें हुई क्या। देखो सर्कल का अगर मैं बात करूं, सर्कल का एरिया आप लोगों को पता है क्या होता है। सर्कल का एरिया होता है पाई आर स्क्वायर. हम लोगों ने पढ़ा है, बेसिक है, सबको आता है। अब वहां पे मैं बात करूं यहीं पे cylinder की, cylinder मैंने आपको क्या बताया, हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने इसी तरीके से क्या किए, कॉइन्स रख दिए या कोई भी सर्कुलर शेप यहाँ पे रख दी, जिसमें हम लोग जब एक के ऊपर एक रखते गए तो ये जो एक बिल्डिंग टाइप या ये जो हाइट एक हमारी यहाँ पे एक्स्ट्रा ऐड होती है, टू डी शेप में एरियाज होते हैं, यहाँ पे हमारा वॉल्यूम आती है। अब वॉल्यूम निकालनी होगी तो वॉल्यूम ऑफ cylinder कैसे निकलेगी, याद रखना ये तो हमारी सेम रही, इंटू एच, यानी कि ये जो एक हाइट ऐड हो गई है हम इसको ऐड कर देंगे तो ये क्या बनेगा हमारा volume of cylinder. I hope ये पहला फॉर्मूला आपको याद हुआ होगा, बहुत सारे बच्चों को याद भी होता है। सर्कल का हमें पाई आर स्क्वायर याद रखना है, इसमें एच जो एक एक्स्ट्रा ऐड हो जाती है जब हम लोग रखते जाते हैं एक के ऊपर एक, तो एक हाइट यहाँ पे आप लोग देखते हैं बनती है, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या बनता है वॉल्यूम ऑफ cylinder. पहला फॉर्मूला मैं अभी आपको एक ओवरव्यू दे रहा हूं, एक एक को फिगर को मैं बताऊंगा आपको। Cylinder का वॉल्यूम क्या हो गया यहाँ पे, ये हो गया हमारा पाई आर स्क्वायर जो सर्कल था इंटू एच जो हमारा ऐड हुआ। अब एक और चीज पे आते हैं, सर्कल cylinder का यहाँ पे आप लोगों को I hope clear हो चुका होगा, मैं एक बार यहाँ पे बना लेता हूँ, उसके बाद हम लोग यहाँ पे बात करेंगे, ठीक है। ये cylinder मैंने बना दिया है। अब मान लीजिए यहाँ कहीं मैं एक पॉइंट लेता हूँ, इसको मैं इस तरीके से ज्वाइन कर देता हूँ। आपको ये सिर्फ फॉर्मूला याद करने की ट्रिक बता रहा हूँ, आपको कभी ये भूलेगी नहीं, ठीक है। ये मैंने एक Cone बना दिया यहाँ पे, ठीक। अगर मैं इसी को यहाँ पे देखूं तो टोटल कितने Cone बने, एक, दो और तीन। मान लीजिए मैंने इस तरीके से हमारा राइट सर्कुलर Cone जो आप लोग देख रहे हैं, इस तरीके से मैंने एक Cone ड्रॉ कर दिया यहाँ पे। क्या किया मैंने यहाँ पे इसको ज्वाइन किया, एक cylinder को तीन हिस्सों में काट दिया। हम लोगों ने क्या पढ़ा है अभी, cylinder का वॉल्यूम क्या होता है, cylinder का वॉल्यूम होता है पाई आर स्क्वायर एच. कोई पूछेगा अगर कि भाई बताओ वॉल्यूम ऑफ Cone क्या होगा यहाँ पे, ठीक है। ये कितने हिस्सों में डिवाइड हुआ है, तीन में डिवाइड हुआ है। अब इसको मैं यहाँ पे बस याद करने की ट्रिक ट्रिक बता रहा हूँ, वन बाय थ्री कर देंगे into pi r square h. यहां तक क्लियर हुआ? सेम चीज है, एक ही से मैं आपको सिर्फ अभी वॉल्यूम बता रहा हूं, अभी हम लोग एक एक फिगर को अलग से डिस्कस करेंगे। मैंने क्या किया यहाँ पे आपके सामने क्या था, cylinder था, cylinder को मैंने क्या कर दिया, इसमें डिवाइड कर दिया, और इस पार्ट को अगर मैं अलग से निकाल दूंगा तो आपकी Cone की शेप यहाँ पे आप लोग देख रहे हैं, आपको देखने को मिल रही है। तो वॉल्यूम ऑफ Cone क्या हो जाता है, one by three pi r square h, जो हमारा cylinder का वॉल्यूम था उसका वन थर्ड। क्यों? क्योंकि तीन cylinder यहाँ पे हम लोगों ने देखे बन रहे थे, ठीक है। ये तो थी एक चीज। अब एक और चीज मैं आपको यहाँ पे डिस्कस करूंगा। वॉल्यूम ऑफ cylinder सबको क्लियर है, वॉल्यूम ऑफ Cone यहाँ पे I hope सबको क्लियर होगा। अब इस तरीके से हमारा क्या बनता है, इस तरीके से मान लीजिए एक हमारा कोई Cone बना है। अगर हम बात करें राइट सर्कुलर Cone की, तो वो हमारा कुछ इस तरीके से बनता है, ठीक है। इस तरीके से हमारा कोई Cone बनता है। मैंने ऐसे किया, मान लो मैं इसको चार Cone अगर राइट सर्कुलर Cone बना लूं इस तरीके से, ये मैंने एक बनाया, ये मैंने यहां पे एक और बना दिया, ये यहां पे मैंने एक और बना दिया, चार Cone, ठीक है। अब एक चीज देखो, ये जो ये फिगर बन रही है ये फिगर क्या है, इस फिगर को हम क्या कहते हैं? इस फिगर को हम लोग कहते हैं स्फेयर। समझ आया? राइट, ये इस तरीके से मैंने बनाया एक कोन, ठीक है। इसी तरीके से मैंने चार कोन को जब मिला लूंगा तो कौन सी फिगर बनती है हमारी, वो बनती है हमारी स्फेयर। अब अगर आपसे कोई पूछेगा भाई वॉल्यूम ऑफ स्फेयर क्या होती है, वॉल्यूम ऑफ स्फेयर क्या हुई, एक वॉल्यूम ऑफ कोन क्या होता है, one by three pi r square h, हम लोगों ने अभी देखा। अब कितने कोन को मिलाया तो ये बना, चार कोन को मिलाया, four into one by three pi r square h, इसको कर दो। अब ये बनता है four by three pi r square h. अब एक चीज मुझे बताओ, देखो यही आपकी क्या होती है रेडियस, और हाइट भी क्या होगी इसकी आप में आर। पहली चीज तो यहाँ पे जो एच होता है ये आर कितना होता है और ये आपका बन जाता है four by three pi r cube. अब वापस फॉर्मूला पे चलते हैं। यहाँ तक I hope आपको चीजें क्लियर हुई होंगी। ये फॉर्मूलाज आपको डायरेक्ट पेपर में यूज होंगे, आपको बस समझ आनी चाहिए। ऐसे हम लोग याद करते हैं, रट्टा मारते हैं। मैं आपको बस बता रहा हूँ कि आपको पेपर में इनमें से बस सर्कल को याद रखना है। वॉल्यूम एरिया ऑफ सर्कल क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, जो मैंने अभी आपको बताया। Cylinder के केस में अगर पूछा जाए, cylinder के केस में क्या होता है, एक हाइट का फैक्टर एक्स्ट्रा ऐड हो जाता है इंटू एच। अगर आपसे कोई पूछेगा कोन में क्या होता है, कोन क्या होता है वन बाई थ्री, ठीक है। और अगर आपसे कोई पूछेगा यहाँ पे कि स्फेयर क्या होता है, स्फेयर में क्या हो गए, चार कोन आ गए, तो ये क्या हो गया four by three pi r cube, क्योंकि आर यहाँ पे सेम रहता है। यहाँ तक सिर्फ आपको एक कंसेप्ट सिर्फ मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, क्या वो क्लियर है। एक और फिगर आती है उसको भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, फिर आगे चलेंगे, एक एक को हम अलग से डिस्कस करेंगे। अगर हम लोग कभी स्फेयर को काट दें, अब स्फेयर क्या होता है, देखो बनता ऐसे है, टू डी में हम बना रहे हैं, लेकिन होता किस शेप में, इस तरीके से की शेप में होता है आपका, ठीक है। इस तरीके से आपका जो स्फेयर है वो बनता है। जो आपने अगर अगर कभी कोई बॉल देखी है, देखी ही होगी, वो आपकी स्फेरिकल शेप में होती है, ठीक है। जो भी थ्री डी फिगर होती है वो आपकी इस तरीके से आती है। अब होता क्या है, मान लीजिए मैं इसको क्या करता हूँ, इस स्फेयर को मैं आधा काट देता हूँ, मैं सिर्फ ये पार्ट लेता हूँ, ठीक। अगर कोई पूछेगा वॉल्यूम ऑफ, और इसे हम क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं हेमीस्फेयर। क्वेश्चंस मैं आपको इसके अलग से करवाऊंगा, अभी मैं सिर्फ आज आपको फॉर्मूला बताऊंगा। वॉल्यूम ऑफ हेमीस्फेयर क्या होता है, two by three pi r cube. क्यों? क्योंकि ये क्या है, उसका हाफ है, तो वो हम लोगों ने पढ़ा four by three pi r cube होता है, तो इसको हाफ कर दो, ये दो गया तो ये आपका आ गया। वॉल्यूम्स आई होप सबको क्लियर हुआ होगा कि कैसे निकलती है, वो भी मैंने आपको एक रफ आइडिया दे दिया है। यहाँ पे मैंने आपको ये भी निकाल दिया है कि इसमें चीज़ों को करते किस तरीके से है, cylinder कैसे बनता है, सर्कल कैसे बनता है। अब आप लोग मेरे साथ रिपीट करना, सर्कल का एरिया क्या होता है, पाई आर स्क्वायर.
सर्कल को अगर बहुत सारे सर्कल्स को हम मिला लेंगे तो वो क्या बन जाता है, वो बन जाता है हमारा cylinder. और cylinder में क्या होती है, यहाँ पे हमारी वॉल्यूम्स होती हैं। वॉल्यूम क्या होती है, पाई आर स्क्वायर, एक फैक्टर क्या ऐड हुआ एच, तो इसमें क्या आ जाता है साथ में एच। ठीक, अगर मैं बात करूं कोन की, कोन क्या है यहाँ पे आप लोगों ने देखा, मैंने आपको बस एक हिंट दिया था। मान लीजिए इसको इस तरीके से एक तिहाई हम लोगों ने कर दिया, वन थर्ड, तो अगर कोन की वॉल्यूम पूछी जाए तो वो क्या होती है, one by three pi r square h. ठीक है, चार कोन अगर मैं मिला लूं, चार कोन मैंने अभी आपके सामने मिलाए थे, इस तरीके से बनते हैं। ठीक, ये राइट सर्कुलर कोन की अगर मैं बात करूं, चार कोन को मिला लूंगा तो वो कौन सी फिगर बनती है हमारी, स्फेरिकल शेप में हमारे पास आएगा। तो स्फेयर की वॉल्यूम क्या होती है, four by three pi r cube. क्यों, आर और एच सेम है। अब स्फेयर को हम बीच से काट देंगे, क्या बन जाता है हमारा यहाँ पे, यहाँ पे हमारा बन जाता है हेमिस्फेयर। और हेमिस्फेयर किसके बराबर होता है, half of volume of sphere के, यानी कि two by three pi r cube. ये चार फिगर को हम लोगों ने अभी डिस्कस किया है। I hope in सबकी वॉल्यूम्स अब आपको कभी नहीं भूलेंगी। नेक्स्ट पे चलते हैं। अब एक एक फिगर को हम लेंगे, उसको अच्छे से डिस्कस करेंगे ताकि आप लोगों का और जो डाउट है वो खत्म हो जाए। पेपर में आप लोगों ने देखा होगा, जरूरी नहीं है आपको वॉल्यूम पे क्वेश्चन पूछे। पेपर में आपसे आप लोगों ने वर्ड सुने होंगे, कर्व्ड सरफेस एरिया या लेटरल सरफेस एरिया या टोटल सरफेस एरिया, ये क्या होते हैं। अब हम इस पे बात करेंगे। एक आइडिया क्लियर हो गया कि सिलेंड्रिकल शेप होती क्या है, वॉल्यूम कैसे निकलती है। अब हम देखेंगे यहाँ पे नेक्स्ट स्टेप पे वॉल्यूम ऑफ cylinder हम लोगों ने डिस्कस कर लिया, पाई आर क्यूब होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है। अब बात करते हैं कर्व्ड सरफेस एरिया या लेटरल सरफेस एरिया, ये क्या होता है। अब देखो कर्व्ड सरफेस एरिया या लेटरल सरफेस एरिया क्या होता है। वॉल्यूम तो आपको समझ आ गया, कर्व सरफेस एरिया हो गया, मान लीजिए ये बाहर का ही जो हिस्सा है उसका एरिया क्या होगा। जैसे जो आप लोगों ने देखा है cylinder, अंदर क्या है इसमें उसका हमें कोई लेना देना नहीं, जो बाहर का हमारा हिस्सा है उसका एरिया क्या होगा, कर्व सरफेस या लेटरल सरफेस जो कहते हैं। अब इसको याद रखने की ट्रिक याद रखना, ये होता है two pi r into h. ठीक है, ये हमारी रेडियस आ गई, ये हमारा हाइट आ गया, यहाँ पे हमें बताना है कितना होता है टू पाई आर एच। लेकिन पेपर में बहुत बार क्वेश्चंस बनते हैं टोटल सरफेस एरिया के ऊपर। अब टोटल सरफेस एरिया क्या होता है, देखो टोटल सरफेस एरिया का एक फॉर्मूला होता है, कॉमन फॉर्मूला होता है जो हर एक में काम आएगा। ये मैं आपको चीजें इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये पढ़ोगे तो आपको पिरामिड और जो प्रिज्म है वो समझ आएगा। अब बात करते हैं यहाँ पे एक और चीज पर, टोटल सरफेस एरिया क्या होता है, इसको हम यहाँ पे नोट करते हैं। देखो टोटल सरफेस क्या होता है हमारा, हमेशा वो होता है कर्व्ड सरफेस एरिया ठीक है, plus area of top plus area of bottom. अब ये क्या हो गया, अब देखते हैं यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान से। मान लीजिए हमारे पास क्या है, ये एक सिलेंड्रिकल शेप है, अगर गलत बनेगी तो कोई बात नहीं, समझना है, ठीक है। ये इसकी कोई हाइट है, ये क्या है, इसकी कोई रेडियस। अभी तक हम लोगों ने क्या देखा, कर्व सरफेस एरिया मैंने आपको बताया, बाहर का हिस्सा, जैसे आप मान लीजिए पैरामीटर के फॉर्म में याद रखने का ट्रिक बता रहा हूँ, टू पाई आर। अब वॉल्यूम निकालनी थी तो क्या कर लिया हम लोगों ने, सर्कल का एरिया। अब ये मैं सिर्फ आपको याद करने की चीज बता रहा हूँ। वॉल्यूम निकालनी थी तो सर्कल को क्या कर दिया, एच से मल्टीप्लाई कर दिया, ये आ गया। एरिया निकालना होगा तो कर्व सरफेस एरिया निकालना होगा तो सर्कल का पैरामीटर क्या होता है, टू पाई आर, इसमें एच कर देना मल्टीप्लाई। ये याद रखने की एक ट्रिक है। अब देखो ये होता क्या है, अब ये क्या है, टू पाई आर एच। अब एरिया ऑफ टॉप इसका क्या है, अब ये टॉप जो है ये क्या है, सर्कुलर है, हम लोगों ने अभी डिस्कस किया था। और एरिया ऑफ सर्कल का क्या होगा, pi r square plus area of bottom क्या होगा, यहाँ पे एरिया ऑफ टॉप के साथ अगर हम बात करें तो बॉटम में भी हमारा क्या है, सर्कल है, तो ये क्या होगा हमारा two pi r h plus two pi r square. तो यहां से हम लोग क्या कॉमन ले सकते हैं, टू पाई आर, और अंदर क्या बचा हमारा r plus h. Curve surface area पे बहुत बार क्वेश्चंस बनते हैं एग्जाम, इनमें क्वेश्चंस आपको यही पूछेगा, cylinder सर्कल, cylinder Cone या स्फीयर पे कि भाई इसका वॉल्यूम निकालो, कर्व सरफेस एरिया निकालो, टोटल सरफेस एरिया निकालो। और ये मैं आपको बता दिया कि ये याद कैसे रखने हैं। आपको सिर्फ लिमिटेड चीजें याद रखनी है। कर्व सरफेस एरिया अगर आपको याद है, आपके पेपर में भी ड्राइव कर सकते हो, कोई ज्यादा डिफिकल्ट इसमें नहीं है। Curve surface, total surface area हमेशा याद रखना किसके बराबर होता है, जो हमारा कर्व सरफेस एरिया या जिसको हम लोग लेटरल सरफेस एरिया कहते हैं उसके बराबर, प्लस उसमें क्या हो जाता है, एरिया ऑफ बॉटम और एरिया ऑफ टॉप। ये हमारा बनता है टोटल सरफेस एरिया। यहाँ के केस में सबको I hope clear हुआ होगा। नेक्स्ट पे चलते हैं, नेक्स्ट फिगर के ऊपर जो आती है हमारी कोन। अब कोन के ऊपर हम बात करें, देखो कोन के ऊपर पहले मैं आपको यहाँ पर समझा देता हूँ। कोन में आप लोगों ने देखा होगा, बहुत सारे लोगों ने, ये हम लोगों ने बना दिया कोन। कोन पे क्वेश्चन सबसे ज्यादा बनते हैं, रीजन क्या है मैं बताता हूँ। ये आ गई हमारी क्या, रेडियस, ये आ गई हमारी हाइट, और ये क्या होता है, ये होती है हमारी स्लांट हाइट। इसको याद रखना। अब मैं आपको बताऊंगा पेपर में क्वेश्चन बनते भी किस पे हैं। इस जो इस हाइट को कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं स्लांट हाइट। याद रखना इस चीज को भी कोन के केस में। अब एग्जामिनर क्या करते हैं, देखो हम लोगों ने, देखो अब यहाँ पे मैं आपके साथ डिस्कस करता हूँ। देखो वॉल्यूम हम लोगों ने निकाला था, क्या होता है वॉल्यूम, क्या होता है कोन का, one by three pi r square h. अब मैं इसको स्मॉल लिख रहा हूँ बट आप लोग समझ जाना ये क्या है। पाई आर स्क्वायर एच क्या हुआ हमारे पास, वॉल्यूम ऑफ Cone, ठीक है। ये हम लोगों ने अभी डिस्कस किया, कैसे आया वो भी मैंने आपको एक हिंट के तौर पे बता दिया। अब बात करते हैं यहाँ पे कर्व सरफेस एरिया की। कर्व सरफेस एरिया आपको याद रखना है, आपको सिर्फ कर्व सरफेस एरिया याद रखना है, बाकी आपके निकल आएंगे। ये होता है पाई आर एल। अब ये अब कैसे आया मैं आपको एक और चीज बताता हूँ। और सबसे ज्यादा क्वेश्चन अगर आप मानोगे आ, तो आपको पेपर में इसी पे ही देखने को मिलेंगे। कर्व सरफेस एरिया क्या होता है, ये होता है हमारा पाई आर एल। एग्जामिनर क्या कर देता है, एग्जामिनर हाइट दे देगा, आपको रेडियस दे देगा और कर्व सरफेस पूछ लेगा। पहले आपको एल निकालना पड़ेगा, और एल अगर मैं अब आपसे ही पूछूं कि स्लांट हाइट किसके बराबर में होगी, यहाँ पे अगर हमारे पास ये एच गिवन है, ये आर गिवन है, कौन सा रूल लगेगा यहाँ पे, यहाँ पे लगेगा हमारा पाइथागोरस थ्योरम। और स्लांट हाइट किसके बराबर में हो जाएगी, under root h square minus r square. Hypotenuse square is equal to under root हमारा यहाँ पे आ गया एल्टीट्यूड और ये आ गया हमारा बेस। हम लोगों ने हाइपोटेन्यूज ये पाइथागोरस थ्योरम को डिस्कस किया है, तो यहाँ पे आप लोगों को पता चल गया होगा। कर्व सरफेस एरिया क्या हुआ हमारे पास, पाई आर एल। अगर आप यहां से मैं आपसे पूछूं कि टोटल सरफेस एरिया क्या होगा, किसका, कोन का, क्या था formula, curve surface area plus area of top plus area of bottom, ठीक है। कर्व सरफेस एरिया क्या होता है यहाँ पे बताओ, ये हो गया हमारे पास pi r l. Area of top. अब मुझे एक चीज बताओ, इसका टॉप क्या है, इसका टॉप कुछ भी नहीं है, तो इसका कोई एरिया नहीं है, यानी कि यहाँ पे आ गया zero plus area of bottom. यहाँ पे क्या है, वापस से सर्कुलर शेप है, आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे मैं एक बार फिर दिखा देता हूँ, ये क्या है आपका सर्कुलर शेप है, तो इसका एरिया क्या हो गया, पाई आर स्क्वायर. अब इसमें क्या करना है, पाई आर कॉमन लो, आर प्लस एल आपका क्या आ गया, total surface area. Total surface area आपको याद नहीं रखने हैं, आपको बस कर्व सरफेस एरिया निकाल याद रखने हैं, और आपको बस ये चीज याद रखनी कि आए कहाँ से, और आपका यहाँ पे ये आ जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट यहाँ पे आपका कर्व सरफेस एरिया बहुत बार एग्जामिनर इस तरीके से देता है, चाहता है एग्जामिनर आपको कैलकुलेशन आप और ज्यादा करो, वो क्या करेगा आपको एग्जाम में रेडियस दे देगा पांच सेंटीमीटर, हाइट दे देगा सात सेंटीमीटर, आपको बोलेगा टोटल सरफेस एरिया निकालो। पहले आप लोगों को स्लांट हाइट निकालनी पड़ेगी, उसके बाद आप लोगों को फिर इस फॉर्मूला में पुट करना पड़ेगा। तो बस इसमें कैलकुलेशन का ही सारा रोल होता है। ये आपको एक हिंट के तौर पर मैं चीजें बता रहा हूं आपको सिर्फ समझाने के लिए। नेक्स्ट पे आते हैं। नेक्स्ट फिगर के ऊपर अगर हम बात करें स्फेयर की। स्फेयर क्या होता है मैंने आपको डिस्कस किया। वॉल्यूम ऑफ स्फेयर क्या होता है, अब ये देखो वॉल्यूम ऑफ स्फेयर क्या होता है, four by three pi r cube, हम लोगों ने अभी डिस्कस किया। लेकिन अब एक चीज जो सबसे ज्यादा यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, अब मेरे को एक चीज बताओ, हम लोगों ने क्या डिस्कस किया था अभी कर्व सरफेस एरिया में हम लोगों ने क्या कहा था, cylinder के केस में सिर्फ बाहर का ही एरिया, बाहर बाहर का एरिया, ठीक है। और टोटल में क्या किया था, ऊपर का जो हमारा टॉप था वो और जो बॉटम था वो ऐड कर दिया, ठीक। अगर मैं बात करूं यहाँ पे हमारे Cone के केस में, इसमें भी हम लोगों ने क्या देखा, कर्व सरफेस एरिया में जो बाहर का ये एरिया है ये, और जब टोटल निकालना था तब हम लोगों ने इसको ऐड कर दिया। अब मुझे एक चीज बताओ, स्फेयर के केस में कौन सा इसका बाहर का एरिया और इसमें टोटल क्या चीज ऐसी है जो ऐड होगी? देखो ध्यान से, क्या ये पूरा सेम नहीं है? आप यहां से देखो, इस तरीके से देखो, जैसे मर्जी आप इसको देखो, तो यहां पे चीज याद रखना, स्फेयर के केस में जो कर्व सरफेस एरिया या लेटरल सरफेस एरिया होता है वो हमेशा किसके बराबर में होता है, टोटल सरफेस एरिया के बराबर में। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार प्रॉपर्टीज की फॉर्म में पूछ लेता है एग्जामिनर। स्फेयर के केस में हमारा कर्व सरफेस एरिया और टोटल सरफेस एरिया आपस में हमेशा सेम होता है, और ये किसके बराबर होता है, ये होता है हमारा pi r, four pi r square के बराबर। बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इस चीज को याद रखना, सरफेस एरिया और कर्व सरफेस एरिया और टोटल सरफेस एरिया हमेशा किसके बराबर होता है, फोर पाई आर स्क्वायर के बराबर में। ये चीज याद रखना, जब मैं क्वेश्चंस करवाऊंगा आज मैं सिर्फ आपको फॉर्मूलाज बताऊंगा क्या होते हैं, कैसे आते हैं, किस तरीके से याद रखने हैं। जब क्वेश्चंस करवाऊंगा तब हम लोग इस पर डिस्कस करेंगे कि एग्जामिनर क्या पूछता है। दो फिगर और हैं जो पेपर में बहुत ही ज्यादा फ्रिक्वेंटली पूछी जाती है। अब स्फेरिकल शेल क्या होता है, आप लोगों ने घर पे कोई रिंग देखी होगी अपनी, जिसमें इस तरीके से आपके सामने होता है, बीच में खाली होता है लेकिन इस तरीके से आपकी रिंग होती है। एग्जामिनर इस पर क्वेश्चन पूछता है बहुत बार, इसको इंपॉर्टेंट लिख लेना। ये स्फेयर का ही पार्ट आप लोग मान लीजिए, उसी के ही पार्ट में ऐड होगा पेपर में। आपको स्फेरिकल शेल पे अगर क्वेश्चन पूछा गया तो अब आप ये नहीं कह सकते कि ये तो Syllabus में था ही नहीं, ये Syllabus में होता है। अब इसमें होता क्या है, जो ये रेडियस है इसको हम लोग मान लेते हैं आर, जो ये रेडियस है इसको हम लोग मान लेते हैं कैपिटल आर। अब मेरे को अगर आप एक चीज बताओ, ये जो ये सर्कल है हमारा, इसका अगर मैं पूछूं जो आउटर सर्कल है, स्फेयर है, इसका वॉल्यूम क्या होगा? इसका वॉल्यूम होगा four by three pi r cube. और अगर मैं पूछूं जो ये पार्ट है इसका क्या होगा, इसका होगा four by three pi r cube, ठीक है, स्मॉल are. अब अगर कोई पूछे आपको भाई इस शेल का बताओ क्या वॉल्यूम होगा, तो जो बड़े सर्कल से अगर आप छोटा माइनस कर दोगे, बड़े स्फेयर से छोटा माइनस कर दोगे, आपका ये निकल आएगा, ठीक है। फोर बाई थ्री पाई को मैंने ले लिया common, r cube minus r cube, ये आपसे डायरेक्ट पेपर में पूछा जाता है, ठीक है। सेम केस क्या होगा सरफेस एरिया के केस में होगा, आप लोग फोर पाई आर क्यूब जो आर स्क्वायर जो हमारा बाहर वाला ये है स्फेयर, उसमें से छोटे को माइनस कर दोगे आपका ये आ जाएगा four pi common R square minus R square. इसको याद रखना क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है पेपर में, बहुत बार स्फेरिक स्फेयर के ऊपर अगर हम बात करें क्वेश्चन अगर बनता है वो स्फेरिकल शेल के ऊपर बनता है। हाँ, अब मैं आपको दो तीन चीजें और बता देता हूँ। अब जैसे कोन है, कोन के ऊपर भी हमारे बहुत सारे क्वेश्चंस बनते हैं। किस तरीके से इस एग्जामिनर बोल देगा कोन को यहाँ से हम लोगों ने काट दिया, उसको उस उस शेप को क्या कहते हैं। जैसे मान लीजिए ये हमारी शेप बनी बकेट की फॉर्म में, इनको हम लोग क्या कहते हैं, इसको हम लोग कहते हैं फ्रस्टम। मैं आपको इसका भी बताऊंगा क्योंकि देखो जरूरी नहीं होता कि कोन cylinder आपको इस तरीके से दिए हैं तो आपको यही पूछा जाएगा, ऐसा जरूरी नहीं होता। आपको फ्रस्टम का पूछ लेगा टोटल सरफेस एरिया क्या है, या आप फिर आपको बोल देगा कि आपके पास एक बकेट है, बकेट है उसका बताओ क्या होगा। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए, इसीलिए ये सारी चीज़ें मैं आपको करवाऊंगा। आज मैं सिर्फ आपको एक ओवरव्यू दे रहा हूँ क्योंकि जब हम पिरामिड और प्रिज्म पे जाएंगे तब आपको चीज़ें समझ आएंगी, क्योंकि अलग से अगर मेंशन है तो बहुत हद तक चांसेस बनते हैं कि उन पे क्वेश्चन बन सकता है। ऐसे वो एक पार्ट के तौर पे आप मान लीजिए एग्जाम में आता है। नेक्स्ट की बात करते हैं हम लोग आज की लास्ट फिगर। ज्यादा मैं इसको लेक्चर को नहीं खींचूंगा, आप लोग रिवाइज इसको साथ साथ करते रहना। देखो नेक्स्ट फिगर आती है हमारी स्फेयर, ठीक है, हेमिस्फेयर। स्फेयर को बीच से काट दिया। अब देखो वॉल्यूम ऑफ हेमिस्फेयर क्या है, हम लोगों ने देखा four by three pi r cube, इसका आधा हो जाएगा, यानी कि क्या आ गया two by three pi r cube. ये तो हमें समझ आ गया। अब मुझे एक चीज बताओ, क्या इस केस में कर्व सरफेस एरिया और लेटरल सरफेस एरिया सेम होगा टोटल सरफेस एरिया के? नहीं। अब ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सबसे ज्यादा पेपर में बच्चे इसमें गलती करते हैं। अब कैसे करते हैं मैं आपको पहले कर्व सरफेस एरिया बताता हूँ। देखो कर्व सरफेस एरिया उसका हम लोगों ने पढ़ा था क्या था, फोर पाई आर स्क्वायर, यहाँ पे हाफ कर दो क्या हो जाएगा टू पाई आर स्क्वायर, जो कि आपके सामने है। अब यहां पे बात करते हैं दोबारा टोटल सरफेस एरिया की। किसका टोटल सरफेस एरिया? एक हेमिस्फेयर का। अब ये क्या होता है, देखो टोटल हेमिस्फेयर में हम लोगों ने एक चीज को पढ़ा था, क्या किसके बराबर होता है, curve surface area plus area of top plus area of bottom. ये चीज को हम लोगों ने पढ़ा, तभी मैंने ये चीज आपको स्टार्टिंग में कही थी। बच्चे याद करते हैं, लिख के अपनी नोटबुक पे रख लेते हैं, पेपर में भूल जाते हैं, बहुत बार मुश्किल होती है। अब देखो कर्व सरफेस एरिया हम लोगों ने क्या देखा, हेमिस्फेयर के केस में क्या होता है, two pi r square. Area of top अगर आपसे पूछा जाए क्या होगा, क्या ये सर्कुलर शेप में है? बिल्कुल है, तो यहाँ पे पाई आर स्क्वायर ऐड होगा। बॉटम क्या है? नहीं है, यहाँ पे नहीं है, तो इसका क्या आएगा, जीरो। तो इसका टोटल सरफेस एरिया कितना होता है, वो होता है थ्री पाई आर स्क्वायर.
सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एक एग्जाम में Ssc के डायरेक्ट ये ही पूछ लिया गया था, एग्जाम में ऑप्शन दे दिए गए थे कि क्या होता है टोटल सरफेस एरिया उसका हेमिस्फीयर का, ऑप्शन दे दिए थे two pi r square, three pi r square, four pi r square. बच्चों ने बहुत सारों ने गलती की थी टू पाई आर स्क्वायर को लेकर, लेकिन इसका याद रखना ये होता है थ्री पाई आर स्क्वायर. इसीलिए मैं आज इस लेक्चर को यहीं पे एंड कर रहा हूँ, ज़्यादा इसको नहीं खींचूंगा ताकि आप लोग कंफ्यूज ना हो जाओ। आज हम लोगों ने सिर्फ एक ओवरव्यू लिया है इन सब चीज़ों का कि होते क्या है, ये करना किस तरीके से है वो तो हम बाद में देखेंगे। क्वेश्चंस कैसे बनते हैं, फ्रस्टम पे कैसे पूछता है, स्फेरिकल शेल पे कैसे पूछता है, प्रिज्म और पिरामिड भी मैं आपको इसी के बीच में करवाऊंगा। तो I hope यहाँ तक आज आपको ये लेक्चर क्लियर हुआ होगा। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आता है आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और अगर आप लोग हमारे कोर्स में Enroll नहीं हैं तो अपने आप को आप Enroll कर सकते हैं, क्योंकि 10 जुलाई को हम लोग इसको जो 50% ऑफ है ईद के बाद वो खत्म कर देंगे। Okay guys, bye bye, take care, all the best. मिलते हैं जल्दी नए लेक्चर के साथ। अभी के लिए दीजिए इजाजत। Have a nice day, see you soon.